नमस्कार मैं हूँ भूपेंद पथरिया और आप देख रहे हैं बाइटी मीडिया करते हैं आलो की भाव की बात सबसे पहले उत्तर प्रदेश फर्खावाद की तो फर्खावाद में अगर आमदनी की बात करें तो आमदनी आद जो है वो सिर्फ चार-पांच मुटर रही है और जो भावरा है वो 16-16.500 रुपए कुंटल का भावरा है लगबग इसमें सभी आलो इसी रेट भी के हैं थोड़ा बहुत उपर नीचे 16-16.500 रुपए कुंटल भी के हैं क्योंकि यहां पर जागतर पुख्राज आलो इस टाइम पे ख्याती आलो ही आ रहा है और चिप सोना बगएरा कम आता है तो ख्याती अगर 16-100 रुपए है तो साड़े 16-100 रुपए और 10-20 रुपए उपर नीचे भी हो सकता है और जो कोल का भावरा है वो 800 से लेके 8500 रुपए पैकिट का रहा है और पैकिट का बजन होता है 53 किलो और कुछ लोग यह पूछ रहेते कि फरुखाबाद कोल से अग तो बहाँ पर जो दलाल जो होती है उनसे आप कोंटेक्ट करें और कमिशन का मैं बता देता हूं तो फरुखाबाद में कोल के आलू खरीदने पर जो है आपको 1.5% कमिशन देना पड़ता है और इसके लावा कोई खर्चा नहीं है और जो भाव जो है 800 से 800 रुपए मतलब उसको 7.5 रुपए पैकिट के दम मिलेंगे किसान को तो यह थे फरुखाबाद के बाव बात करते हैं कानपूर की कानपूर में आमदनी रही है आज 40 से 45 मोटर के आसपास और जो भाव रहा है वो मीडियम वालू का 600 से 700 रुपया मन और जो अच्छे आलू हैं वो मतल जब 625 से लेके 650 रुपए मन के बिक्या हैं और जो 3797 चिपसोना और सिंदूरी बगार अगर है तो वो 650 से लेके 675 रुपए मन का बिक्या है और आज कल कुछ आलू कानपूर में कोंटल के हिसाब से भी बिक्ता है वो चिपसोना बगरा जो आलू है वो शायद कुछ बहुत पर कोंटल के हिसाब से बिक्ता है कानपूर में बिक्या कुल कूल दुकानों पर और मन के हिसाब से भी विक्ता है कि तो जो मैंने यह बहुत बता तो 900 रुपए पैकिट भी दिखेगा ये था आगरा का बाव अब बात करते हैं दिल्ली आजादपुर मंडी का तो दिल्ली आजादपुर मंडी में आज भावरा है वो 800 से 900 रुपए पैकिट का बावरा है और अब बात करेंगे बिहार बिहार में समस्तिपुर से बहों बिला आए समस्तिपुर में सफेद आलो 1500-16 रुपए कॉंटल है और लाल आलो 1650-17 रुपए कॉंटल है अब बात करते हैं महाराश्च्रा मुंबई की महाराश्च्रा मुंबई में आज आम दरी रही है 30-25 गाड़ी की और जो भाव रहा है वो medium आलू का 700-18 सुर्पय भाव रहा है और बढ़िया आलू जो है वो 1800-2000 रपर कोन्तल रहा है और बंबई के भाव में काफी variation रहता है बंबई के भाव में आपको 17— 비 Bridge आलू मैंने 17—18 रपर बताया और बढ़िया आलू 18—2000 रपर बताया तो बहाँ पे आलू मतलब 15-1600 रुपर में भी बिलेगा लेकिन क्वालिटी अलग होगी मॉंबे में जो है बुजरात का आलू कम में बिखता है और बहीं पे आगरा का आलू जो है जादा में बिखता है और बहीं भी फरुकावाद का आलू होगा तो आगरा से थोड़ा कम रेट होगा उसका तो ये बहाँ के भाव में काफी वरियेशन रहता है तो जो मैं एवरेज आलू का भाव बता रहा हूँ वो 17-1800 रुपर कॉंटल है और जो बढ़िया आलू सहिती सत्ता में बगरा जो आलू जाते हैं अगरा के वो 18-2000 रुपर कॉंटल की आसपास है और आप बात करते हैं गुजरात एंदावाद की तो बहाँ पे पुखराज आलू जो है वो 15-1700 रुपर कॉंटल है और अब बात करते हैं सीदे बेश्ट बंगाल की तो बेश्ट बंगाल में आज 5 जगह से भाव मिला है सिंगूर, बोहिची, बर्दमान, पस्ची, मिलनेपूर, बंकुरा तो आज यहाँ पे सिंगूर में जो भाव रहा है 840-850 रुपय पैकिडगा और बोहिची में भाव रहा है 840-845 रुपय पैकिडगा और बर्दमान में भाव रहा है 840-850 रुपय पैकिडगा यह तीन जगह के भाव आज सेम देखने को मिले हैं ऐसा बहुत कम होता है लेकिन आज जो मुझे यह भाव लगवक सेम दिखे हैं 840-850-845 रुपय के भाव है सिंगूर, मोची, बर्दमान तीनों जगह जबकि बर्दमान और सिंगूर के भाव में काफी बरियेशन रहता है आज यह बरियेशन देखने को नहीं मिला रहा है और अब बात करते हैं पस्चिम मेधनीपुर की पस्चिम मेधनीपुर में जो भाव रहा है वो 700-715 रुपय पैकिर रहा है गड़ालू का भाव और बंकुरा में रहा है 700-710 रुपय का पैकिर का भाव यह भी गड़ालू का भाव है और यह थे अभी तक के भाव जो मुझे मिले थे बाकि आप लोग कमेंट में अपने आके भाव पताएं और ताकि सारे लोगों को दूसरी जगे के भाव पता चलना है धन्यवाद